तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BSc Geology Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं BSc Geology Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीएससी का मतलब होता है बैचलर ऑफ साइंस और BSc Geology का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स तीन वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल छह सेमेस्टर होते हैं। तो इस कोर्स के माध्यम से आप जियोलॉजी के बारे में आप स्टडी करते हो। इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को पृथ्वी के तत्वों, भौगोलिक प्रक्रियाओं के बारे में एक्सेट्रा जो चीज़ें होती हैं वो स्टडी करवाई जाती हैं। ठीक इसी के साथ स्टूडेंट को पृथ्वी के इतिहास और विकास और उसमें होने वाले भौगोलिक प्रक्रियाओं के बारे में भी स्टडी करवाया जाता है। और अगर आपसे मैं जियोलॉजी की बात करूं तो जियोलॉजी पृथ्वी के पदार्थ, उसकी विकास और डिस्ट्रीब्यूशन का अध्ययन करने वाला एक विज्ञान है। यह हमें पृथ्वी की सदियों से चली आने वाली प्रक्रियाओं, पहाड़ों, नदियों, समुद्रों और कई अन्य प्रक्रियाओं के बारे में समझने में मदद करती है। तो जियोलॉजी के माध्यम से हम पृथ्वी के डिफरेंट टाइप्स के जो भौगोलिक तत्व होते हैं हम उनकी भी स्टडी करते हैं। तो अगर आप इस फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको BSc Geology का जो कोर्स है उसे आपको जरूर करना चाहिए। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आपके लिए काफ़ी सारे जो करियर ऑप्शंस होते हैं वो ओपन हो जाते हैं। आप हायर स्टडीज़ के लिए एमएससी के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको 12th की जो क्लास है उसे आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी। तो साइंस के सब्जेक्ट्स होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। और जहाँ तो आप फिजिक्स, केमिस्ट्री और जो बायोलॉजी का सब्जेक्ट है अगर वो भी अगर आपने पढ़ा है तब भी आप इस कोर्स के लिए आप एलिजिबल होते हो। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है BSc Geology Course के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। तो एक बार आप यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशंस में आप एडमिशन लेने से पहले जरूर कंफर्म कर लीजिएगा। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप geologist, petroleum geologists, hydro geologist etcetera की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। और भी इस कोर्स को पूरा करने के बाद और भी काफ़ी सारी जो जॉब्स की पॉसिबिलिटीज़ हैं वो स्टूडेंट को मिल सकती हैं। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप earth system science, structural geology, engineering geology, economic geology, metamorphic petrology etcetera जो सब्जेक्ट्स और जो टॉपिक्स होते हैं वो आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ के सिलेबस के हिसाब से जय जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BSc Geology Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी, अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।